गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स आपको याद होगा पिछली बार हमने कुछ समय हो गया इसको, थोड़ा कुछ दिन हो गए बीच में, एक सेंटेंस करेक्शन की एक्सरसाइज की थी, ठीक है ना? तो उसी का बचा हुआ पार्ट है जो मैं आज आपको कराने जा रहा हूँ। सेंटेंस करेक्शन एक अच्छा एक्सरसाइज है, लेकिन ये मत समझना कि इसका काम केवल सेंटेंस करेक्शन में आता है। सेंटेंस करेक्शन के क्वेश्चन ही आपके सेंटेंस सब्स्टिट्यूशन में कन्वर्ट हो सकते हैं, फिलअप में काम आ सकते हैं, तो आपने ये ध्यान रखना है। ये ऐसा नहीं है कि सेंटेंस करेक्शन सेंटेंस करेक्शन है। आर गेटिंग पॉइंट? तो उसमें सेंटेंस सब्स्टिट्यूशन में काम आ जाएगा। बात एक ही है, मैं अभी आपको बना के बताऊंगा अभी पहले वाले सेंटेंस का, ठीक है? तो मेरे साथ पढ़िए इसको और देखिए इसमें कौन से पार्ट में एरर है। और ये ज़रूरी नहीं है कि आपके सेंटेंस के पार्ट किए जाएं, ये भी ध्यान रखना बच्चों, ठीक है? कोई ज़रूर नहीं है। आजकल क्वेश्चन ऐसे आ रहे हैं कि आपको चार सेंटेंस या पांच सेंटेंस दिए जाएंगे और कहा जाएगा इनमें से एक सेंटेंस करेक्ट है या एक सेंटेंस इनकरेक्ट है। कई तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जिसके उदाहरण मैं कई बार बीच बीच में आपको देता रहा हूँ। चलिए फिलहाल जो हमारे सामने है, <clears throat> let us deal with it, ठीक है? देखें इसको, सेंटेंस शुरुआत करो, पढ़ो मेरे साथ में। Once he got married he knew that he would need a separate house to live in this area. पहले शायद किराए में रहता होगा छोटा सा, तब या किसी के साथ पेइंग गेस्ट एकोमोडेशन में। तो उसने कहा कि एक बार शादी होने के बाद में उसको पता था कि उसको एक रहने के लिए इस एरिया में अलग मकान चाहिए। तो आप देखिए, दो मिनट का समय दे रहा हूँ आपको, दो मिनट नहीं कुछ सेकंड का। कोशिश करो, इसमें आपको पता लग रहा है कुछ एरर का कि नहीं लग रहा है। इसमें एक बहुत बढ़िया कंसेप्ट है बच्चों, और इसी कंसेप्ट के आधार पे मैंने आपको नीचे दो तीन सेंटेंस भी दिए हैं इसी आधार पर, तो गौर से देखना है इसको। अगर आपको इसमें कोई एरर नज़र नहीं आई है तो आप गौर से मुझे सुने। आपका एक इम्पॉर्टेंट चीज़ आपको बता रहा हूँ और उसका पता करने के लिए आपने ध्यान रखना है। अगर किसी सेंटेंस में कोई प्रीपोजिशनल फ्रेज है, ये प्रीपोजिशनल इन दिस एरिया आपका एक प्रीपोजिशनल फ्रेज है, ठीक है। और ये मैंने कई बार क्लास में बताता हूँ कि प्रीपोजिशनल फ्रेज होता है जो प्रीपोजिशन शुरू होता है, है ना, उसके बाद में प्रीपोजिशन बाद में नेचुरली नाउन ही आता है। तो या तो ये एडजेक्टिव होता है और या फिर ये एडवर्ब होता है। एनीवे, तो आपको ये समझा रहा हूँ, एक सेकंड के लिए इसको आप हटा दें, अब सेंटेंस को पढ़ें। Once he got married he knew he knew that he would need a separate house to live. अब यहाँ पर क्या है, कई लोगों को इसका पता लग जाए, क्यों पता नहीं लगेगा, क्योंकि उनके मुंह पर बोलते तो है नहीं वो, तो इसलिए मुंह पर चढ़ता नहीं है। आप हाउस को लिव नहीं करते हो, you live in a house. मैं अब जो कह रहा हूँ समझ आ रहा है बच्चों? अगर मैं आपको कहूँ I need a house to live, तो कि जिस सेंटेंस में प्रीपोजिशन का इस्तेमाल है तो वो इस फिनाइट वर्ब का जो ऑब्जेक्ट होता है, वही इसका भी ऑब्जेक्ट होता है। अगर उसमें सेंस ऐसा है तो। लेकिन इसमें ये हाउस जो है टू लिव का सेंस ऑब्जेक्ट नहीं बन सकता। टू लिव हाउस होता है। Do you live house और do you live in a house तो इसलिए इसके पीछे आपको प्रिपोजिशन लगाना पड़ेगा। आपको बोलना पड़ेगा I need a house to live in are getting point ठीक है? तो जस्ट लिखा ना he will need a separate house to live in इसके पीछे लगा हुआ था इन दिस हाउस सॉरी कहाँ, क्या हो गया? ये लगा हुआ था ना बच्चों? क्या लिखा होता है इसमें? भूल गए। इन दिस एरिया ये लिखा होता है in this area okay fine ठीक है? अब गलती समझ आ रही है तो आपको एक इन और लगाना पड़ेगा। वो इन जो है, पहले वाले क्लॉज को कंप्लीट करेगा और ये जो इन है, अभी जो इन है ना, ये वाला इन, ये इस प्रीपोजिशनल फ्रेज का पार्ट है। तो आपको बोलना पड़ेगा, ये ठीक तब होगा जब आप कहोगे once he got married he knew that he would need a separate house to live in in this area. अब ये सेंटेंस करेक्ट है। Because you don't live in live a house you live in a house ठीक है? एक छोटा बच्चा कह रहा है I need a toy to play I need a toy to play मेरे को टॉय चाहिए खेलने के लिए। अब मैं तुम्हें ये समझा रहा था, इसका टेक्निकल चीज़ ऐसे समझनी आपने। इस सेंटेंस में नहीं, लेकिन जनरली अगर आपका कोई इन्फिनेटिव आ रहा है तो उसका जो ध्यान रखना है, इसका इसका ऑब्जेक्ट कौन है? ठीक है? नीड का तो ऑब्जेक्ट टॉय हो गया, ठीक है ना? तो इसका ऑब्जेक्ट नहीं है, वो आपको एक इन्फिनेटिव फ्रेज बनाना पड़ेगा जो एडवर्ब का काम करेगा। I need a toy to play नहीं you don't play a toy you play with a toy तो सेंटेंस पूरा तब होगा जो इसमें आप लास्ट में प्रोपोजिशन लगाएँगे। अब ये सेंटेंस फिट है। I need a toy to play with ठीक है, और आगे अगर लगाना हो विथ माई फ्रेंड्स तो ये कंफ्यूज करने के लिए बड़ा शानदार काम है, ठीक है। अगर आगे लिखा विथ माई फ्रेंड्स तो फिर क्या होता है, ध्यान पड़ता नहीं अपना। तो विथ माई फ्रेंड्स एक्चुअली अलग से फ्रेज है तो आपको प्ले के साथ में एक विथ और लगाना पड़ेगा ताकि पहला वाला सेंटेंस कंप्लीट हो सके, नहीं तो पहला सेंटेंस इनकम्प्लीट है। I need a toy to play with with my friends, मतलब मेरे को अपने दोस्तों के साथ खेलने के लिए खे उनकी दो चीज़ों के साथ खेलना उसने, दोस्तों के साथ और अपने खिलौने के साथ। तो पहला वाला सेंटेंस पूरा तब होगा जो उसके लास्ट में आप विथ लगाओगे, और विथ माई फ्रेंड्स अलग से प्रीपोजिशनल फ्रेज है। आई होप कि आपको समझ आ गया, नहीं आया हो तो नेक्स्ट सेंटेंस है उसको भी देखिए आप।
सेम है। If I do not have a house to live, you don't live live a house, you live in a house. और इन दिस एरिया है, ये आपका अलग से प्रीपोजिशनल फ्रेज है। आप समझ आ गया नहीं आया? तो इस सेंटेंस का कहने का अर्थ क्या है? If I do not have a house to live in in this area it will be difficult and problematic to travel to work. तो मेरे को अपने काम पे जाने के लिए बड़ी दिक्कत होगी अगर इस एरिया मेरे पास में मकान नहीं होगा तो। If I do not have a house to live in. ये बच्चों समझ आ गया नहीं आया? तो इसमें दो कंसेप्ट हैं। एक तो प्रीपोजिशन कंसेप्ट है, ठीक है, कि सेंटेंस के अंत में प्रीपोजिशन आता है। ये सेंटेंस ये यहाँ तक का लागू है, ठीक है ना, ध्यान रखना। और इन दिस एरिया आपका प्रीपोजिशन फ्रेज है, ये तो अलग है। तो इसको कंप्लीट करने के लास्ट में नहीं लगाओगे तो ये तो मैंने बताया आपको, you don't live a house, you live in a house. नहीं समझे आपको? आई होप कि समझ आ गया, ठीक है ना। नेक्स्ट सेंटेंस भी इसी कंसेप्ट पे आधारित है। This is very very important, ये ध्यान रखना आपका। किसी चैप्टर में ये नहीं आता है तो सेंटेंस करेक्शन ऐसे करो कि आपके ज़बरदस्त काम आए। आप पढ़िए आपके, aid workers were said to have been filled with dismay by the appalling conditions that the refugees were living were living in this area. ये लास्ट में जो प्रीपोजिशनल फ्रेज लगा ना, एक्चुअली बच्चों ये आपको भ्रमित कर देगा। कंडीशंस को आप रिफ्यूजेस लिव नहीं करते हैं, अपॉलिंग कंडीशन का था वेरी बैड कंडीशंस, तो रिफ्यूजेस उस कंडीशन को लिव करते हैं या उसमें रहते हैं, तो आपको यहाँ पर एक और एन लगाना पड़ेगा। एन का मतलब आई एन लगाना पड़ेगा, एन। फिर आपको समझा रहा हूँ, आपके समझ आया कि नहीं आया, ठीक है ना। अगर मैं सेंटेंस को छोटा करके लिखता हूँ, आई एम शॉक्ड, ठीक है ना, I am shocked by the conditions that they are living. मुझे बताना है सेंटेंस पूरा है क्या बच्चों? Is the sentence complete? I am shocked by the condition that they are living. नहीं, आपको बोलना पड़ेगा you do not live conditions, you live in conditions. I am shocked by the conditions that they are living in. तो इन सेंटेंस का पार्ट है कि नहीं? और वो जो बाद में लिखा हुआ इन दिस एरिया, ये प्रीपोजिशनल फ्रेज, इससे को आपको कोई लेना नहीं है, ये तो अलग यूनिट है। आई होप कि अब आपके समझ आ गया होगा, ठीक है। I am shocked by the condition that they are living in, और एक इन, अभी प्रीपोजिशनल फ्रेज लगाओ इन दिस एरिया। अभी भी आपको समझ आया है नहीं आया? नहीं आया तो आगे का एक और सेंटेंस है, देखिए इसको।
अब इसको आप पढ़ो और अपना दिमाग लगाओ। What did he beat you with अच्छा आगे देख ध्यान आप बचाओ। एक्चुअली क्या है? अगर मैं आपको ऐसे पूछूँ कि तेने उसको किस चीज़ से ठोका तो मैं आपको ऐसे पूछूँगा what did you beat him तो क्या सेंटेंस पूरा है? ये पूरा नहीं है ना? आप उसको पूछते तेने उसको किस चीज़ से ठोका? तो सेंटेंस के अंत में विथ आना ज़रूरी है। What did you beat him with आप समझ आया आपके? तो सेंटेंस पूरा तब होगा जब सेंटेंस के अंत में आप विथ लगाओगे। और जो विथ his friends है, वो अलग से एक प्रीपोजिशनल फ्रेज है। तो आपको साथ में विथ लगा के बोला विथ हिज फ्रेंड्स या विथ योर फ्रेंड्स और इसका मीनिंग क्या हो गया? तेने उस आदमी को अपने दोस्तों के साथ ठोका, दोस्तों से मिलके ठोका, लेकिन उसको ठोका किस चीज़ से? अब समझ आ गया? What did you beat him with with your friends तो with your friends in this area आपको कंफ्यूज करने के लिए, ताकि आपका ध्यान ना जाए कि मेरे को इसमें एक विथ और लगाना है, इस सेंटेंस में मेरे को एक इन और लगाना है। आप समझ आए आपको? तो आपको एग्ज़ाम के लिहाज से ध्यान रखना है कि अगर प्रीपोजिशनल फ्रेज आ रहा है तो उसको एक बार हटा के देखो, वो यूनिट है अपने आप, उसको अलग से अलग कर दो, जिसमें इसको अलग कर दिया, आप पढ़ो इसको। अभी ये खैर अभी तो कंप्लीट सेंटेंस पूरा है, कंप्लीट है। अगर ऐसा होता तो क्या करते हैं? I am shocked by the condition that they are living, है ना आप? अगर सोचो बच्चों इसमें होता है I am shocked by the conditions by the life. अब लाइफ को आप लिव करते हो, ध्यान रखना, तो अभी प्रीपोजिशन लगाने की आवश्यकता नहीं है। Are you getting my point? ये आपके समझ, I am shocked by the life they are living. मैं उनकी ज़िंदगी जो वो जी रहे हैं, ज़िंदगी को जिया जाता है, लेकिन कंडीशंस को जिया नहीं जाता है। कंडीशंस को आप, चलो इसको मैं ऐसे रहने देता हूँ, सॉरी बात समझ आया, इसमें इन लगाने की जरूरत नहीं है। आप इसी सेंटेंस को देखिए आप गौर से, किसी मेरे छोटे से लेक्चर में अगर आपने एक भी कंसेप्ट समझ लिया तो आपका बहुत फ़ायदा होने वाला है। लेकिन यहाँ लाइफ की जगह मैं कंडीशंस कर दूँ आपको, तो कंडीशंस को आप लिव थोड़ी करते हो बच्चों, आप कंडीशन में जीते हो तो लास्ट में आपको इन लगाना पड़ेगा। ठीक है, ठीक है। माँ ने किसी को कहा भूख लगी, घर आया तो रोटी थी, तो उसने कहा माँ ये रोटी किसके साथ खाऊं, ठीक है ना। तो उसने ये पूछा माँ को, व्हाट डू आई, अरे बोलते नहीं है ना, तुम्हारी मुसीबत ये है यार, क्या करें क्या आपका। इन सेंटेंस को बच्चों बोल लिया करो, मैं तुमको बीस बार कह रहा हूँ, बाकी तुम्हारी मर्जी है, मैं चिल्ला चिल्ला के थक जाता हूँ। What do I eat the chapatis, ऐसे तो नहीं बोलोगे आपका।
तो विथ लगाना पड़ेगा ना, तब जाके सेंटेंस पूरा होगा। What do I eat the chapatis with, इसका मीनिंग क्या हो गया? इसका मीनिंग हो मैं चपाती को किसके साथ खाऊं। एक लड़का कह रहा है मेरे को फ्रेंड चाहिए। सेंटेंस के अंत में प्रीपोजिशन से बहुत सारे सेंटेंस खत्म होते हैं, और उसको नहीं दोगे तो रिलेशनशिप पूरा नहीं बनता है। आप चपाती को किसी चीज़ के साथ खाओगे, इसके सेंटेंस के अंत में आपको विथ भी लगाना पड़ेगा। What do I eat the chapatis with. आप समझ आ गया कि नहीं आया कंसेप्ट? आ गया? हम्म। एक लड़का कह रहा है I need a friend to talk, तो फ्रेंड को आप बोलते हो या फ्रेंड के साथ बोलते हो? तो अंत में आपको टू लगाना पड़ेगा नहीं पड़ेगा? I need a friend to talk to. बोलने से बहुत सारी समस्याएँ दूर हो जाती है बच्चों, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। बिना टू के सेंटेंस इनकम्प्लीट है, ठीक है। पापा ने आपसे पूछा तेने ये पैसा किस चीज़ पे खर्च किया, तो पापा पूछेंगे आपको ऐसे, what did you spend the money. तो क्या ये ठीक है? ये ठीक नहीं है, आपको ऑन लगाना पड़ेगा। What did you spend the money on. और जब जवाब दोगे तभी आपको ऑन लगाना पड़ेगा। तो जवाब दो I spend the money on books, तो सवाल में आपको इसके अंत में भी लगाना पड़ेगा what did you spend the money on. और व्हाट क्या हो गया सामान, ठीक है। और अगर ये पूछना हो पापा ने कि तेने ये पैसा किस, किस व्यक्ति पे खर्च किया, तो फिर व्यक्ति के लिए आपको हु का प्रयोग करना पड़ेगा। Who did you spend the money on. तो जवाब दो I spend the money on myself, I spend the money on my brother, sisters, whatever. सुने आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसलिए मैं आपको बार बार कहता हूँ कि जो मैं बनाता हूँ उनको आप गौर से देखो, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आओ। What did he beat you with, with his friend. अब तो समय आ गया होगा, ठीक है। इसका मतलब हो गया तेने उसको अपने दोस्तों के साथ ठोका, लेकिन उसको ठोकने के लिए क्या औजार इस्तेमाल किया। विथ का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, जब आपने इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करना हो, ठीक है ना। इंस्ट्रूमेंट समझते हो, कोई औजार जिसके साथ में आपने किसी को, किसी एक लड़के ने ताला खोल दिया, तो आपने कहा भी ताले ताला कैसे खोला, तो कैसे खोलोगे, what did you open the lock with, are you getting my point. तो इसको बच्चों बोला करो। एनीवे क्वेश्चन नंबर तेरह पे आओ। I am not one of those who believe everything I hear. अब देखो इसमें प्रीपोजिशन एरर हो गया। I am not one of those who believe everything they hear I hear, तो इसमें आपका आई की जगह शुड बी दे। दे इस्तेमाल करोगे तो एक सिंपल सा प्रोनाउन के इसमें एरर है, ठीक है।
They hear not I hear हाँ। आई हियर होगा तो क्या सेंस होगा मुझे बताना उसका। बड़ा अजीब सेंस बनेगा। मैं उनमें से नहीं हूँ जो सब कुछ मान लेते हैं, जो वो कहते हैं, मैं कहता हूँ। तो वो कहते हैं, वही कहते हैं और वही मानते हैं तो दे आएगा इसमें। ये थोड़ी आई हियर मैं सुनता हूँ, वो सब मान लेते हैं। नहीं भाई, वो खुद सुनते हैं और खुद मानते हैं। पता नहीं सेंस समझ आया कि नहीं है। दो तीन बार देखना पड़ेगा इसको। ओके नेक्स्ट सेंटेंस पे आओ। There are many reasons that the whole character of the twentieth century should be very different from that of the nineteenth. Century common निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, दोबारा आपको सेंचुरी लगाने की आवश्यकता नहीं है, वो बिना सेंचुरी के ठीक है ठीक है। अब एरर देखो इसमें क्या है, क्या एरर है। तो तुमको बता रहा हूँ बच्चों, रीजंस के बाद में जब आप रीजन पूछते हो ना, इसमें पूछने का सेंस है, है ना। तो आप जब रीजन पूछते हो तो उसके बाद में वाई का क्लॉज आता है। अगर मुझे कहना हो कि मुझे पता है कि वो नाराज क्यों है, इनडायरेक्ट सवाल है ना, तो मैं कहूँगा I know, I know the reason, I know the reason why he is angry. ये, ये कहना ना आपने, ये थोड़ी कहोगे I know the reason that he is angry, ये क्या तुक हुआ? तो रीजन को, कारण को पूछा जाता है, इसलिए उसका जो सबऑर्डिनेट क्लॉज होता है वो सबऑर्डिनेट कंजक्शन वाई से शुरू होता है, जो एक एडवर्बियल एक तरह का वर्ड है जो कारण बताता है। I know the reason why is angry, I know the reason why he failed. अब ये सब बोलना है आपने, ये तो मैं समझा रहा हूँ आपको, ठीक है। I know the reason why he came here, I know the reason why he fought with you. समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो वाई का क्लॉज लगता है रीजन के बाद में, रीजन के बाद में दैट भी आ सकता है, दैट का क्लॉज भी, ठीक है ना आपका। तो उसमें रीजन बता रहे हो, पूछ नहीं रहे हो, इसमें पूछा जा रहा है, इनडायरेक्ट पूछ रहे हो, डायरेक्ट नहीं। I know the reason why is angry, are you getting my point? Suppose करो मैं उसको इस कारण से पसंद करता हूँ कि वो ऑनेस्ट है, तो I like him for the reason that. अब इसमें दैट आएगा, वाई क्यों आएगा? दैट ही इज ऑनेस्ट. अब ये बता रहे हो कि मैं उसको पसंद क्यों करता हूँ, उसका कारण बता रहा हूँ, पूछ थोड़े रहा हूँ, बता रहा हूँ। ऊपर के सेंटेंस में इनडायरेक्ट वे में पूछा जा रहा है, अरे मेरे को कारण पता है कि वो गुस्सा क्यों है, सवाल है ना आपका क्यों है, और इसमें क्या बता रहे हो, I like him for the reason. तो ये जो फ्रेज है ना फॉर द रीजन दैट, ये आपने ध्यान रखना है। इस फ्रेज में दैट आएगा, ध्यान रखना। I like him for the, या I hate him for the reason that is dishonest, that is है ना आपका डिसऑनेस्ट, दैट इज बैड, जो भी आपने बोलना हो। तो ये कंसेप्ट है, ये बहुत अच्छे कंसेप्ट हैं। और ग्राउंड पढ़ाते समय बता रहा हूँ आपको, ये सारे कंसेप्ट क्लियर नहीं होते हैं, इसलिए इंग्लिश में सब चीज़ें करनी पड़ती हैं, ये बच्चे समझते नहीं हैं।
आई होप के समझ आ गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है बच्चों, मैं तो बार बार कह रहा हूँ, तो ध्यान से करना है इसको। नेक्स्ट सवाल पे आइए। रीजन के बाद में जनरली वाई का आएगा clause when you are indirectly asking the reason कि वो गुस्सा है, कि आप मुझे पता है गुस्सा क्यों है, क्यों का सेंस आ रहा है, और इसमें क्या सेंस आ रहा है कि मैं उसको इसलिए पसंद करता हूँ कि, क्यों, ऊपर में क्यों, नीचे में की, कि वो ऑनेस्ट है, ठीक है। I like him for the reason that he is very friendly. I hate him for the reason that he is unfriendly, that he is dishonest, ठीक है ना आपका, दैट ही टेक्स ब्राइब, रिश्वत लेता है, व्हाटएवर। ये तो बहुत कॉमन चीज़ें हैं, ये इसमें जो कंसेप्ट बहुत कॉमन है। कोई भी सेंटेंस अगर नो सूनर स्टार्ट होता है बच्चों, तो ये शॉर्टकट भी बनता है। जैसे नो सूनर सेंटेंस स्टार्ट होता है तो इसके तुरंत बाद में हेल्पिंग वर्ब आनी चाहिए। इसको कहते हैं इन्वर्जन ऑफ ऑक्सिलरी। इसमें जो कंसेप्ट है ये वाला ये है एप्लीकेशन ऑफ इन्वर्जन होता ना, होना चाहिए इसमें इन्वर्जन ऑफ ऑक्सिलरी। क्या मीनिंग होता है इसका? इस टर्म का अर्थ होता है यूजिंग ऑक्सिलरी यानी हेल्पिंग वर्ब बिफोर सब्जेक्ट। ध्यान रखना, नो सूनर की जगह दो होती हैं, या तो सेंटेंस शुरू कर सकते हो और या फिर इसको वर्ब से पहले लगाओ। If I say I no sooner reach home, I no sooner reach home, ये बिल्कुल ठीक है। नो सूनर कहाँ आया? वर्ब से पहले, ठीक है। और नो सूनर का जोड़ा आपका देन होता है। I no sooner reach home than my boss called him, then my boss called me. और नो सूनर का अर्थ होता है जैसे ये काम हुआ वैसे वो हो गया, जैसे मैं घर पहुंचा बॉस ने मेरे को शायद टेलीफोन से कॉल किया। तो ये नो सूनर की जगह ठीक है, लेकिन इसी सेंटेंस में अगर नो सूनर सेंटेंस शुरू कर रहे हो आप तो इसके बाद में हेल्पिंग वर्ब आनी सीधी आपका। तो हेल्पिंग कहाँ से निकालोगे? रीच को तोड़ना पड़ेगा। तो ये किसमें टूटेगा? डिड प्लस रीच में। नो सूनर डिड आई, ये बस सेंटेंस पहले सब्जेक्ट पहले आपके डिड लग जाए। No sooner did I reach home, ठीक है ना आपका, ये दैट नहीं, सॉरी हाँ देन है, then my boss called me. Concept समझ आ गया बच्चों कि नहीं आया? ठीक है, ये इन्वर्जन है और ये इन्वर्जन का एक बार मैं आपको इसका अलग से एक वीडियो बना के दे दूंगा। इतने कंसेप्ट हैं इंग्लिश में, बाप रे बाप। तो कौन कह रहा है छः महीने तैयारी हो जाएगी यार? कौन कह रहा है आपको तीन महीने तैयारी हो जाएगी? माय गॉड, कितना पढ़ना पड़ता है। हाँ? और ये कंसेप्ट भाई कई जगह है, खास करके जितने भी आपके नेगेटिव एडवर्बियल्स हैं, एडवर्बियल्स हैं जो, और कई बार एम्फेसाइज करने के लिए भी हम ऐसा करते हैं, ठीक है।
बहुत सारे हैं ये, तो इसलिए मैं इसमें दूसरा भी नहीं छोड़ूँगा, नहीं तो बाकी बंद हो जाएँगे और वो आपका इन्वर्जन का कंसेप्ट शुरू हो जाएगा। बस आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ, अगर कोई सेंटेंस नो सुनर स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, और उसके तुरंत बाद में हेल्पिंग वर्ब नहीं, तो पहले पार्ट में आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है, पूरा सेंटेंस पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। देखो कंसेप्ट तो समझ आना चाहिए, लेकिन एग्जाम में कैसे करोगे वो भी आपको आना चाहिए। Are you getting my point? No sooner से अगर आपको कोई सेंटेंस शुरू हुआ हो मिलता है, ठीक है, और नो सूनर के तुरंत बाद में, जैसे है ना नो सूनर के बाद में तुरंत बाद में हेल्पिंग वर्ब नहीं है, तो पहला पार्टी तो एरर है, है ना आपका। और ये ठीक ऐसा होगा जब आपको नो सूनर ऐसे बोलना पड़ेगा आपको, इसको मेरे को दोबारा लिखना पड़ेगा, ओब्लिक करके वहाँ काम नहीं चलेगा, मुझे ऐसे लिखना पड़ेगा, no sooner did the advertisement, advertisement बोलना है इसको, है ना, अपीयर। अब ठीक हो गया। No sooner did the advertisement appear in the newspaper than there was a rush for rush at the booking window. जैसे ऐड आया मकान का काय का होगा, बुकिंग विंडो पे भीड़ लगी। सो मैं आगे बचाऊँगा नहीं आया। ये बहुत ही बढ़िया कंसेप्ट है। और इन्वर्जन ऑफ ऑक्सिलरी कई जगह तो आपको करनी पड़ती है, कई जगह आपको ऑप्शनल है, ठीक है, तो बाद में आपको समझाऊँगा आपको, ठीक है। चलो एग्जाम्पल और दे देता हूँ आपको। एक तो जोड़ा याद रखना आपने, नो सुनर का जोड़ा देन है, याद रखना आपको, ठीक है। कई बार नो सुनर के साथ में आपको वैन मिल जाएगा तो गलत हो जाएगा। वैन जो है हार्डली स्केसली का जोड़ा है। बल्कि इसमें एक दो चीज़ें और अपने और ध्यान रखनी है, मैं बता ही देता हूँ यहाँ पर आपको। हालाँकि ये बाद में उसमें कंजक्शन में भी आएगा, तो इसको गौर से देखिए आप। इसमें दो तीन बातें मैं बता रहा हूँ एग्जाम के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो मैंने बता दिया, अगर सेंटेंस नो सुनर से स्टार्ट होता है इसके तुरंत बाद में हेल्पिंग वर्ब आनी चाहिए। अगर नहीं आ रही है तो पहले पार्ट में एरर है, पूरा सेंटेंस पढ़ने की आपको आवश्यकता नहीं है, चाहे वो सेंटेंस इतना लंबा हो, कोई पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन एग्जाम में कैसे करना है वो अलग बात है, लेकिन उसका कंसेप्ट तो समझ आना चाहिए ना आपका, तो वो फिर आराम समझिए, ठीक है। तो मैंने बता दिया कि नो सुनर का प्रयोग सेंटेंस में वर्ब से पहले होता है, लेकिन अगर आप एम्फेसिस के लिए, ठीक है, सेंटेंस को नो सुनर स्टार्ट कर रहे हो तो फिर उसके तुरंत बाद में हेल्पिंग आनी चाहिए। अब ऐसा कई जगह होता है, ठीक है। तो एक मैं आपको जोड़ा और दे रहा हूँ हार्डली का। हार्डली स्केसली भी आपके नेगेटिव एडवर्ब्स होते हैं, इनका जोड़ा आपका हमेशा वेन होता है, है ना, देन नहीं होता है। इसको भी याद करने का तरीका है, सूनर कंपेरेटिव डिग्री है इसलिए देन आ रहा है, हार्डली स्केसली डिग्री नहीं है इसलिए देन नहीं आएगा। याद करने का तरीका होगा, कोई कंफ्यूजन की गुंजाइश नहीं है। मैं जो, मैंने जो बोला सुना आया बच्चों नहीं आया। नो सूनर साथ में देन क्यों आता है? क्योंकि सूनर आपकी सून की कंपेरेटिव डिग्री है, है ना, soon sooner and the soonest.
और हमेशा अपन कंपेरेटिव डिग्री के साथ में देन का प्रयोग करते हो ना, taller than, higher than, lower than, bigger than, हाँ, तो ये कंसेप्ट हो गया, ऐसे याद करने का तरीका हो गया। तो हार्डली इसके जोड़ा वेन होता है, देन नहीं होता है। नो सुनर का जोड़ा देन होता है। इसको ऐसे लिखता हूँ, नो सुनर देन, याद हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें एक दो चीज़ मैं आपको और बतानी है। नो सुनर का जो क्लॉज है ये सिंपल पास्ट और पास्ट परफेक्ट दोनों में हो सकता है, याद रखना आप, ठीक है। लेकिन देन वाला जो क्लॉज होता है ना, ये जो क्लॉज बनता है देन का, ये हमेशा आपका सिंपल पास्ट में होगा, ये आपने चीज़ याद रखनी है। फिर बता रहा हूँ आपको, सपोज मैं सुनने देता हूँ आपको, ये नो सुनर का क्लॉज पास्ट परफेक्ट हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। जैसे he had no sooner, he had no sooner said yes, जैसे उसने हाँ कहा, ठीक है ना आपका, then the people started clapping. बड़े सुंदर सेंटेंस बनते हैं, कल्पना शक्ति का इस्तेमाल नहीं करते हैं, कल्पना ठप हो रखी है। क्या तो आराम से संडेंस, जब मर्जी जो सेंटेंस बना दो आप, मैं सुबह लगा शाम तक नो सुनर सेंटेंस दे दूँ आपको हज़ार, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये नो सुनर सेड यस, और ये सेंटेंस मैंने आज तक कभी नहीं कहा। तो ऐसे ही आपने अपने अंदर एबिलिटी पैदा करनी है कि घिसे पिटे से, अरे अपनी मर्जी से बनाओ। ये no sooner said yes then the people started clapping, कि जैसे उसने हाँ कहा लोगों ने तालियाँ बजानी शुरू कर दी। समझ में आ गया बच्चों? इसमें मुझे ये बताओ बच्चों, मैंने नो सुनर का इस्तेमाल कहाँ किया है? मैं सारे कंसेप्ट एक बार आपको फिर बता रहा हूँ। मैंने इसको सेट यानी जो वर्ब है उसके आगे लगाया, और टेंस कौन सा लगाया मैंने आपका, हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो पास्ट परफेक्ट हो गया, बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। अब इस सेंटेंस को अगर ऐसा लिखा हुआ हो ये कि no sooner he had said yes then the people started clapping, अभी गलत हो गया, गलत हो गया ना, और पहले पार्ट में एरर है, पहले पार्ट में एरर है। अगर सेंटेंस को आप नो सुनर से स्टार्ट कर रहे हो बच्चों, तो आपको हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट से पहले लगाना पड़ेगा। यहाँ पर हेड को उठा के ही से पहले कर दो, अब ये सेंटेंस करेक्ट हो गया, दिस सेंटेंस इज करेक्ट, ठीक है, this sentence is, this sentence also correct, लेकिन जो बीच वाला सेंटेंस इट इज रॉन्ग। तो आप कंसेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए क्यों गलत है क्यों सही है, समझ में आ गया। अब इसमें एक चीज़ और, तो मैंने आपको बताया कि नो सुनर का क्लॉज सिंपल पास्ट में और पास्ट परफेक्ट में भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन एक सेकंड हाँ। देन का जो क्लॉज है वो पास्ट परफेक्ट नहीं हो सकता, ये आपने ध्यान रखना है। समझ में आ गया? अगर ऐसे no sooner he had started than the people had started, अब गलत हो गया ये। ये गलत क्यों हो गया? क्योंकि देन वाला क्लॉज में आपने पास्ट परफेक्ट टेंस का, पास्ट परफेक्ट क्या होता है? हैड प्लस वर्ब की तरफ तो गलत हो गया ये। ये हमेशा सिंपल पास्ट में होगा, ये आपने ध्यान रखना है। कंसेप्ट समझ आ गया? और यही बात हार्डली स्केर्सली भी लागू है, ध्यान रखना, ठीक है। सेम कंसेप्ट है हार्डली स्केर्सली में, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको, ठीक है। बस ये ध्यान रखना आपने, एक सेकंड में इसको नीचे लिया था। ध्यान आपने ये रखना बच्चों कि हार्डली स्केर्स का जोड़ा आपका देन नहीं है, वेन है। तो इसमें दो तीन गलतियां आती हैं, आपने ये ध्यान रखना है, ठीक है। याद करने का तरीका बता दिया। सूनर कंपेरेटिव डिग्री है तो उसका देन लगाओ, bigger than, lower than, higher than, तो सूनर देन। हार्डली इसके ऐसी डिग्री है नहीं, इसलिए आपने देन नहीं लगाना, याद करने का तरीका हो गया, ठीक है। और इसका भी बाकी के नियम सेम नो सूनर जैसे, एक सेकंड में दे देता हूँ आपको, ठीक है। He had hardly stepped out, ठीक है, then it started rain, उसने कदम बाहर रखा ही था और बारिश होने शुरू हो गई। क्या ये सही है? ये सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? एक ही कारण है, क्योंकि आपने देन का इस्तेमाल कर लिया, इसमें जगह आपका वेन आएगा। क्लियर है ना ये तो? क्योंकि हार्डली का जोड़ा आपका वेन है। हो गया करेक्शन, ओके, ये सेंटेंस ठीक हो गया। अब हार्डली का इस्तेमाल मैंने कहाँ किया है बच्चों? वर्ब से पहले किया ना आपका, हार्डली का वर्ब से पहले है तो बिल्कुल ठीक है। अगर इस सेंटेंस ऐसा होता, हार्डली ही हैड स्टेप, पूरा नहीं लिखूंगा मैं, हाँ, बाकी बाकी वही है। अब इसमें वेन लगाना पीछे, हाँ, तो ये सेंटेंस गलत हो गया। अगर सेंटेंस आप हार्डली शुरू कर रहे हो बच्चों तो आपको हार्डली के तुरंत बाद में हेल्पिंग वर्ब आनी चाहिए, आपको बोलना चाहिए hardly had he stepped out. समझ आ गया? अब ये करेक्ट हो गया। ये जो सेंटेंस कंप्लीट करोगे तो ये इनकम्प्लीट होगा, इनकरेक्ट होगा, ठीक है। जोड़ा क्या है? जोड़ा इसका वेन है, देन नहीं है, ठीक है, ओके। अब मैं एक सेंटेंस दोबारा लिखता हूँ आपको, देखो आप, हार्डली हैड ही, और ये हार्डली और इसके इसलिए में कोई फर्क नहीं, ध्यान रखना एक ही बात है। Hardly had he stepped out, ठीक है ना आपका, when it had started to rain, same concept है ना बच्चों। ये भी गलत हो गया आपका। ये गलत क्यों हो गया? क्योंकि इसमें आपने पास्ट परफेक्ट का इस्तेमाल, past perfect had plus verb की तरफ होता है, ये गलत हो गया। नियम क्या है कि ये वाला क्लॉज हमेशा सिंपल पास्ट में होगा। दिस इज रॉन्ग, ये रॉन्ग है। अब इसको ठीक करना हो तो, तो ठीक करो, इसमें क्या प्रॉब्लम है? हार्डली He hardly had he stepped out, ये बिल्कुल ठीक हो गया, ठीक है। व्हेन लगाया वो ठीक हो गया। अब गलती ये हो गई, ये लास्ट पार्ट में हो जाएगी, तो इसमें हैड हटा दूँ, सिंपल पास्ट में कर दूँ आपका। Now this sentence is perfectly okay. तो आई होप कि बच्चों ये कंसेप्ट आपको समझ आ गया कि नहीं आया। तो अभी जो हमने क्वेश्चन किए हैं थोड़े किए हैं, ठीक है, बाकी बचे हुए मैं आपको अगले पार्ट में कराऊंगा, लेकिन ये कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इनको सीखिए करिए। मेरा उद्देश्य यही है कि बच्चे सीखें अच्छी तरह से, हर तरह का उनको आए। आगे भी क्वेश्चंस में अच्छे अच्छे कंसेप्ट हैं, तो उनको आपने, आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगा। होपफुली मैं इसको जल्दी ही कराऊंगा, है ना। तो आप एक चीज़ मैंने बता रखी है, जितनी भी आप सेंटेंस करेक्शन करते हो, ठीक है ना, आपका उसमें एक आपने उसको एक टेबुलेट करो, टेबुलेट कर दो, टेबल बना के उसमें डालिए कि ये ये इनकरेक्ट है, ये करेक्ट है, और रिमार्क्स कॉलम में लिखिए कि ये गलत क्यों है। ये आप बनाओगे नहीं, एक डॉक्यूमेंट आपका शानदार बन जाना चाहिए, ठीक है। एक बार मैंने बताया भी था, मैंने बनाया हुआ है, ठीक है। तुम भी बनाओ, तुम भी बनाओ, बहुत अच्छी एक्सरसाइज है ये। आई होप कि सब कुछ में आ रहा है बच्चों। इसको वीडियो को दो तीन बार देखें, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, जो सेंटेंस करेक्ट है उनको आप बोलें। चलिए, तो ये वीडियो लाइक आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, और जो मेरे चैनल पर नए हैं वो इसको subscribe करें ताकि मेरे नोटिफिकेशन उन तक पहुंच जाए। bell icon को ज़रूर दबाएं, ठीक है ना, और लाइक भी करें। चलो लाइक के लिए बोलना तो मैंने छोड़ दिया आपका, ठीक है बच्चों। Then see you in the next video. Okay.